Hello friends, welcome back to my channel Manisha rasoi ghar. चलो तो आज बनाते हैं थोड़ी सी हेल्दी, थोड़ी सी अनहेल्दी वाली चॉकलेट केक। ये केक को मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया है और मैंने घर के रखे सामान से ही इसको अच्छे से गार्निश किया है। ये उतनी परफेक्ट तो बनके नहीं आई ये देखने में, लेकिन टेस्ट बहुत ही अच्छा था इसका। आप ज़रूर ट्राई करें। इस केक को बेक करने के लिए मैं चॉइस biscuit का यूज़ की हूँ। मैं एक साथ दो केक बेक करूँगी। biscuit को मैंने छोटे छोटे टुकड़े करके जार में रख लिया। मैंने एक केक के लिए दो चम्मच चीनी का इस्तेमाल किया है। मैं ज़्यादा चीनी यूज़ नहीं करूँगी। कुकर को हीट होने रख दिया, नमक ऐड करके। नीचे एक स्टैंड के जगह मैंने कटोरा का इस्तेमाल किया है। हाफ़ लीटर दूध में मैंने दोनों केक का बैटर को बना लिया। थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करके आप बैटर बना लें। जब दोनों बैटर आपका बन जाएगा तो आप इसमें butter यूज़ डाल दें एक एक पैकेट दोनों में। butter मिक्स करने के बाद हम केक जिसमें बेक करेंगे वो कटेरो, कटोरों को रेडी कर लेते हैं। हमने हल्का ऑयल लगा के मैदा छीट लिया। उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे वो बैटर eno मिक्स करके। eno को डालते ही आपको फटाफट उसमें कन, कन्वर्ट करना है कटोरा में और बेक होने को रख देना। सबसे पहले नीचे में मैंने बड़े वाले टिफ़िन को रखा, फिर ऊपर से छोटे वाले को मैंने ढक के बेक किया 50 मिनट। ये केक मैंने रात के टाइम बेक किया तो मैं रात को इसे डेकोरेट नहीं, मॉर्निंग को करूँगी। ये केक बेक हो गया मेरा। ये लग रहा है कि नहीं बेक हुआ, लेकिन 50 मिनट हो गए थे और मैंने इसमें ना, नाइफ़ डाल के देखा था। ये अच्छे से बेक हो गया है। मैं इसे वापस से कुकर ही में रख दी। कुकर हीटेड, कुकर गर्म था तो वापस से ये सेट हो गया। मॉर्निंग मैंने dark chocolate से चॉकलेट गनाश बनाया, जिसके लिए मैंने लिया है फ्रेश मक्खन, दूध और dark chocolate, और इसी से मैं बनाऊंगी केक को डेकोरेट करने वाला चॉकलेट गनाश। मैंने उसका छोटा छोटा पीसेस कर लिया, मक्खन ऐड कर दिया, दूध ऐड कर दिया और मैंने उसे स्टीम में या फिर भाप पे मेल्ट कर लिया। इसे पिघाल दिया सारा जो चॉकलेट था। इसे करने में मुझे पंद्रह से बीस मिनट लग गए। आप इसे मिक्स करते रहे और इसे मेल्ट होने के लिए रख दें।
जब आपका गनाश ऐसा बन जाए तो मतलब समझिए हो गया। आप थोड़ा रनी भी रख सकते हैं, मैंने थोड़ा ठीक ही रहने दिया। अब मैं केक को डेकोरेट करूँगी। केक को मैंने दो पीसेस में कट किया और सबसे पहले मैं नीचे वाला पीसेस पे sugar syrup अप्लाई की। उसके बाद मैंने जो चॉकलेट गनाश बनाया था वो अप्लाई किया और उसे स्प्रेड किया। उसके बाद ऊपर वाले पीस को मैंने ऊपर से डाल दिया और फिर मैंने इस पर भी चॉकलेट अप्लाई किया और मैंने नाइफ़ के मदद से इसे अच्छे से राउंड राउंड प्लेट को घुमा के स्प्रेड कर लिया। एंड में मेरे को ऐसा केक मिला। आप भी घर के रखे सामान से कर सकते हैं ये केक को बेक। मैंने एंड में पिस्ता ग्रेट करके साइड साइड में रख दिया। ये उतनी परफेक्ट तो नहीं है, फिर भी बहुत सही है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। Thank you for watching.